अस्सलाम वालेकुम दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे अरबी के छोटे बड़े शब्द। चलिए वीडियो को शुरू करता हूं। सबसे पहले हिंदी में भेजना, भेजना को अरबी में कहा जाता है इरसल। भेजना, भेजना को अरबी में कहा जाता है इरसल। मैसेज, मैसेज को अरबी में कहा जाता है रिसाला। मैसेज, मैसेज को अरबी में कहा जाता है रिसाला। जैसे कि अगर आपको कहना है या तो फिर आपसे कोई कहेगा मैसेज आया, मैसेज आया का मतलब अरबी में होता है इजी रिसाला। मैसेज आया, मैसेज आया को अरबी में कहेंगे इजी रिसाला, इजी रिसाला। मैसेज आया, इजी रिसाला। ओटीपी, ओटीपी को अरबी में कहेंगे रस्म। ओटीपी, ओटीपी को अरबी में कहा जाता है रस्म। भाषा लैंग्वेज, भाषा लैंग्वेज को अरबी में कहा जाता है लोगत। भाषा लैंग्वेज को अरबी में कहा जाता है लोगत। धकेलना, धकेलना को अरबी में कहा जाता है यदफा। धकेलना, धकेलना को अरबी में कहा जाता है यदफा। खींचना, खींचना को अरबी में कहा जाता है इसहब। खींचना, खींचना को अरबी में कहा जाता है इसहब। हटो या तो फिर हटना, हम लोग कहते हैं ना हटो या तो फिर हटना। हटो हटना को अरबी में कहते हैं वखर। हटो हटना को अरबी में कहते हैं वखर। पकड़ो या तो फिर पकड़ना, पकड़ो पकड़ना को अरबी में कहेंगे एमसिक। पकड़ो पकड़ना को अरबी में कहेंगे एमसिक। कोशिश, कोशिश को अरबी में कहा जाता है हावल। कोशिश, कोशिश को अरबी में कहा जाता है हावल। जिम्मेदार या जिम्मेदारी, जिम्मेदार या जिम्मेदारी को अरबी में कहते हैं मासूल। जिम्मेदार या जिम्मेदारी को अरबी में कहा जाता है मासूल। मौजूद, मौजूद को अरबी में कहते हैं मौजूद। मौजूद हम लोग भी कहते हैं और अरबी में भी मौजूद कहा जाता है। ज्यादा, ज्यादा को अरबी में ज्यादा ही कहते हैं, हम लोग ज्यादा कहते हैं और अरबी में भी ज्यादा कहा जाता है। सुई, सुई का मतलब होता है इब्रा। सुई, सुई को अरबी में कहते हैं इब्रा। कैंची, कैंची को अरबी में कहते हैं मगास। कैंची, कैंची को अरबी में कहते हैं मगास। दर्जी, दर्जी को अरबी में कहा जाता है खैयात। दर्जी, दर्जी को अरबी में कहा जाता है खैयात। मास्क, मास्क को अरबी में कहा जाता है कम्माम। मास्क, मास्क को अरबी में कहा जाता है कम्माम। टेलर की दुकान, टेलर की दुकान को अरबी में कहा जाता है महल खैयात।
महल खयात, टेलर की दुकान को अरबी में कहा जाता है महल खयात। नकाब, नकाब को अरबी में कहा जाता है अबाया। नकाब को अरबी में कहा जाता है अबाया। बटन, बटन को अरबी में कहा जाता है जर। बटन, बटन को अरबी में कहा जाता है जर। निकालना, अगर आप कोई सामान निकाल रहे हैं तो निकालना को अरबी में कहा जाता है तल्ला। निकालना, निकालना को अरबी में कहा जाता है तल्ला। निकलो, निकलो को अरबी में कहा जाता है इतला। निकलो, निकलो को अरबी में कहा जाता है इतला। जैसे कि अगर कोई बोलेगा यहाँ से निकलो, यहाँ से निकलो, अरबी में बोलेगा इतला मिन हिना, इतला मिन हिना, यहाँ से निकलो, इतला मिन हिना। समझना, समझना को अरबी में कहा जाता है फहम। समझना, समझना को अरबी में कहा जाता है फहम। नौकरी, नौकरी को अरबी में कहा जाता है वजीफा। नौकरी, नौकरी को अरबी में कहा जाता है वजीफा। हमारे पास, हमारे पास को अरबी में कहा जाता है इंदना। हमारे पास को अरबी में कहा जाता है इंदना। जैसे कि अगर आपको कहना है हमारे पास नौकरी नहीं है, आप अरबी में कहेंगे इंदना माफ़ी वजीफा, इंदना माफ़ी वजीफा, हमारे पास नौकरी नहीं है, इंदना माफ़ी वजीफा। हमारे पास का मतलब इंदना, नौकरी का मतलब वजीफा, नहीं है का मतलब माफ़ी, हमारे पास नौकरी नहीं है, इंदना माफ़ी वजीफा। हमारे पास नौकरी है, अगर आपको कहना है हमारे पास नौकरी है, आप अरबी में कहेंगे इंदना फी वजीफा, इंदना फी वजीफा, हमारे पास नौकरी है, इंदना फी वजीफा। हमारे पास सामान नहीं है, अगर आप कहना चाहते हैं हमारे पास सामान नहीं है, आप अरबी में कहेंगे इंदना माफ़ी अगरात, इंदना माफ़ी अगरात, हमारे पास सामान नहीं है, इंदना माफ़ी अगरात। हमारे पास का मतलब इंदना, सामान का मतलब अगरात, नहीं है का मतलब माफ़ी, हमारे पास सामान नहीं है, इंदना माफ़ी अगरात। हमारे पास आओ, अगर आपको बोलना है हमारे पास आओ, आप अरबी में कहेंगे ताल इंदना, ताल इंदना, हमारे पास आओ, ताल इंदना। अब मैं आपको बताऊंगा उनके पास, उनके पास का मतलब होता है इन द होम। उनके पास, उनके पास का मतलब होता है इन द होम। ध्यान से आपको सुनना है, उनके पास का मतलब इन द होम। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल शायद उनके पास है, अगर आपको कहना है शायद उनके पास है, मुमकिन फी इन द होम, मुमकिन फ़ी इंदहुम, शायद का मतलब मुमकिन, उनके पास का मतलब इंदहुम, उनके पास इंदहुम है, है का मतलब फी, मुमकिन फी इंदहुम, शायद उनके पास है, मुमकिन फी इंदहुम, शायद उनके पास पैसे हैं। अगर आपको कहना है शायद उनके पास पैसे हैं, आप अरबी में कहेंगे मुमकिन फी फ्लूस इंदहुम, मुमकिन फी फ्लूस इंदहुम, शायद उनके पास पैसे हैं, मुमकिन फी फ्लूस इंदहुम, शायद का मतलब मुमकिन, उनके पास का मतलब इंदहुम, पैसे का मतलब फ्लूस, है का मतलब फी, शायद उनके पास पैसे हैं, मुमकिन फी फ्लूस इंदहुम। शायद उनके पास पैसे नहीं हैं। अगर आपको कहना है शायद उनके पास पैसे नहीं है, आप अरबी में कहेंगे मुमकिन माफी फ्लूस इंदहुम, मुमकिन माफी फ्लूस इंदहुम, शायद उनके पास पैसे नहीं है, मुमकिन माफी फ्लूस इंदहुम। शायद का मतलब मुमकिन, उनके पास का मतलब इंदहुम, पैसे का मतलब फ्लूस, नहीं है, नहीं है का मतलब माफी, शायद उनके पास पैसे नहीं है, मुमकिन माफी फ्लूस इंदहुम। शायद उनके पास मोबाइल नहीं है। अगर आप किसी को बोलना चाहेंगे शायद उनके पास मोबाइल नहीं है, आप अरबी में कहेंगे मुमकिन माफी जवाल इंदहुम, शायद उनके पास मोबाइल नहीं है, मुमकिन माफी जवाल इंदहुम, मुमकिन माफी जवाल इंदहुम। शायद का मतलब मुमकिन, उनके पास का मतलब इंदहुम, मोबाइल का मतलब जवाल, नहीं है का मतलब माफी, शायद उनके पास मोबाइल नहीं है, मुमकिन माफी जवाल इंदहुम। तो दोस्तों मैंने आपको छोटा बड़ा अरबी का जो शब्द है मैंने आपको बताया, और थोड़ी सी लास्ट में मैंने आपको मिलाकर कैसे बोला जाता है मैंने आपको ये भी बता दिया। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आया तो एक लाइक ज़रूर करिए, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो।